हेलो फ्रेंड्स, कल जब मार्केट ओपन होगी तो Tata Motors, Asian Paint, Reliance और आईओसी किस रेट पे आपको ट्रेड करना है, किस रेट पे आपको इसको बाय करेंगे, किस रेट आपको सेल करना है और कितना आप स्टॉप लॉस रखेंगे, सिर्फ ही इंट्राडे के लिए, ना कि डिलीवरी बीटीएसटी के लिए। ये कल किस रेट पे ट्रेड करेगा, मैं टाटा मोटर्स की आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा, एशियन पेंट की, रिलायंस की और आईओसी की। इन चारों में आप ट्रेड करके प्रॉफिट कर सकते हैं। इंट्राडे के लिए सिर्फ ये आपको नॉलेज दी जा रही है, बट मैं आपको सबको डिटेल बताऊंगा कि इसमें क्या इंडिकेटर है, एशियन पेंट का क्या इंडिकेटर, रिलायंस का क्या है और आईओसी का क्या है। उससे पहले अगर आप चैनल पर न्यू यूजर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, जिससे कोई इन्फॉर्मेशन आपको मिस ना हो। काफ़ी वीडियोज़ मिल जाएंगी चैनल के ऊपर। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आता है टाटा मोटर्स। आप स्क्रीन पर देखिए टाटा मोटर्स। अगर इसके प्राइस की बात करें तो क्लोजिंग प्राइस था two ninety three point nine five कल का, जो फ्राइडे का प्राइस था, जिसमें एक रुपया पाँच पैसे प्लस हुआ था। इसका प्राइस इतने पर हाई थ्री हंड्रेड के पार था, लो में कितना टू नाइन्टी थ्री, और चेंज कितना हुआ वन वीक के अंदर zero point minus zero point five और मतलब कि नेगेटिव चला हुआ है सिर्फ वन वीक के अंदर। अगर आप इसी वन मंथ की बात करें तो minus fourteen points fourteen percent, मतलब कि चौदह परसेंट डाउन जा चुका सिर्फ एक महीने के अंदर। अगर आप इसका एनुअली एनुअली देखेंगे तो वन एटी परसेंट प्लस में है, मतलब कि एक सौ अस्सी परसेंट प्रॉफिट दिया इसने एक सिर्फ एक साल के अंदर। वॉल्यूम की बात करें, इसने कल जनरेट कितना करा था फ्राइडे वाले दिन, thirty point five eight million. Average three months की वॉल्यूम कैलकुलेट करेंगे forty two point four nine million. Market capital one point one three trillion. ये थोड़ी सी बेसिक बता रहा हूँ इसके बारे में। अब इसकी पी रेशियो इन्होंने नहीं डिक्लेयर करी, बी बी ई टी बेटा मतलब वन पॉइंट एट फोर। ये इसकी थोड़ी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दी। अब इसकी डिटेल देखते हैं कि मूविंग एवरेज में इसकी इंडिकेटर क्या इसको शो कर रहे हैं। मैं आपको ये बताऊंगा किस रेट पे आपको बाय करना है, किस रेट पे आपको सेल करना है, सिर्फ इंट्राडे के लिए। अब सबसे पहले क्या आता है मूविंग एवरेज। मूविंग एवरेज में क्या है, जो एम ए फाइव इंडिकेटर है two ninety one point one seven, इसकी जो प्राइस बता रखी है इस रेट पे आपको इसकी मूविंग एवरेज में इसमें क्या निकला हुआ है। एम ए टेन में कितना two ninety seven, M A twenty में थ्री जीरो सेवन, फिफ्टी में three twenty three, M A hundred में तीन सौ पंद्रह और चौंसठ इसमें। एक्सपोनेंशियल में two ninety three, two ninety seven, three zero five, three one four, three zero six, two seventy three. ये सिर्फ मूविंग एवरेज है एम ए सी डी, जो आप इसको लगा सकते हैं टेक्निकल इंडिकेटर में। अब इसकी बाइंग की प्राइस आती है कि किस रेट पे आपको बाय करना है। तो आप टेक्निकल इंडिकेटर में आप नीचे जाओगे, आर एस आई कितना है फोर्टीन में, इसका वैल्यू इतना बता रखा है, एक्शन में क्या बता रहा है बाय, मतलब कि इसको बाय कर सकते हैं। स्टो S T O C H में ओवर सोल्ड, मतलब कि ज़्यादा सोल्ड हो चुका है, बिक चुका है। और नीचे जाओगे S T O C H R S I में ओवरबोट, ज़्यादा बाई हो चुका है। M A C D indicator क्या बता रहा है सेल, मतलब इसका आपको सेल करना है। अब मैं अपना प्राइस बताता हूँ कि इसको आपको सेल कैसे क्या करना है। इसको कल आप सेल करके चलें, इसका जो प्राइस रहेगा तो जो टारगेट रहेगा वो रहेगा 287, मतलब कि दो सौ सतासी तक आप इसको मतलब कि 292, 293 के आप सेल कर सकते हैं और इसका सेलिंग प्राइस रहेगा 287। दो सौ तिरानवे पे आप सेल करोगे और 287 पे अपना प्रॉफिट बुक करोगे। ये मतलब कि नेगेटिव चला जाएगा कल के अराउंड में, कल इंट्राडे के अंदर। ये था सिर्फ टाटा मोटर्स का कि आप इसको सेल करके चलोगे 293, 292 के आसपास और टारगेट रहेगा 287 का। अब बात करते हैं सेकंड आता है एशियन पेंट। एशियन पेंट में भी जो ये क्लोज हुआ था minus one point three percent, two nine five eight पे इतना प्राइस था इसका, हाई थ्री थाउजेंड, लोवेस्ट इतना उनतीस सौ इक्यावन। वन वीक के अंदर माइनस चार परसेंट, वन मंथ में minus one point five percent और वह एक साल के अंदर seventy two percent. Volume generate हुआ इतना इसमें, थ्री मंथ्स का वॉल्यूम चेक करोगे इतना, market capital two point eight four trillion, revenue इतना जनरेट हुआ, पी ई रेशियो इतना, B T A zero point five nine. ये थोड़ी सी मैंने आपको बेसिस के बारे में बताया। अब इसकी समरी देखते हैं कि कितना क्या क्या एवरेज पीरियड है। ये M A, M A five, ten, twenty, fifty, hundred और टू हंड्रेड। इसमें आप चेक कर सकते हैं कि इसका three zero zero nine, three zero three seven, three zero two two, two nine eight nine, two seven eight six eight, two five eight six, ये एक्सपोनेंशियल आप चेक कर सकते हैं यहाँ पे इसके दिए हुए हैं। अब नीचे टेक्निकल इंडिकेटर में क्या है, R S I. R S I क्या कह रहा है कि वैल्यू इसकी इतने फोर्टी थ्री और एक्शन में क्या बता रखा है इसको सेल करने के लिए। एस टी ओ सी एच में जाओगे तो सेल वैल्यू इतनी, S T O C H R S I indicate over sold, मतलब कि ज़्यादा सोल सेल हो चुका है। M A C D sell करने के लिए इसका बताया हुआ है और विलियम्स में ओवर सोल्ड। तो मैं इसमें अपना प्राइस बताता हूँ कि इसमें आप किस क्या करके चलोगे। इसको आप बाय करके चलना और इसका टारगेट रहेगा थ्री थाउजेंड, थ्री थाउजेंड इसका टारगेट रहेगा और इसको बाय करोगे टू नाइन सिक्स फाइव प्लस पे, मतलब कि उनतीस सौ पैंसठ पे आप बाय करके चलना, टारगेट रहेगा थ्री थाउजेंड प्लस का। तो इसका मतलब इसमें आपको बाइंग बनेगी। इससे पिछला टाटा मोटर्स था जो आप सेल करके चलोगे, टारगेट टू एट्टी सेवन। अब तीसरा स्टॉक कौन सा था, R I L, Reliance Industry Limited. इसमें भी आप देखो टू जीरो थ्री फाइव क्लोज हो फ्राइडे को, माइनस में क्लोज हो सेवनटीन पॉइंट्स। प्राइस इतना हाई चला था दो two zero six seven, lowest गया two zero three one. One week के अंदर change minus three percent plus और वन मंथ के अंदर minus four percent, four point four percent, एक साल के अंदर minus one point five four percent. इसका वॉल्यूम जनरेट कितना हुआ five point two four. Three months का वॉल्यूम कैलकुलेट करोगे eight point zero one. Market capital आपको पता है थर्टीन पॉइंट सेवन सिक्स ट्रिलियन, सबसे highest market capital. Revenue generate इतना, पी रेशियो इतना, ये इतना। अब बात करते हैं इसकी टेक्निकल की क्या है। टेक्निकल में आएगा इसका, देखो एम ए फाइव में two zero five one, two zero seven eight, two zero nine zero, two one two four, two zero six four, two zero three six. सिर्फ एक टू हंड्रेड को हटा के सिर्फ आप पॉजिटिव में चेक करोगे। ये एक्सपोनेंशियल में आपको सिर्फ पॉजिटिव में मिलेंगे, ये सब सब चेक करोगे। अब टेक्निकल इंडिकेटर की बात करते हैं, आर एस आई एक्शन क्या बोले इसको सेल करने के लिए।
S T O C H sell करने के लिए, S T O C H R S I oversold, M A C D sell. ये सिर्फ टेक्निकल इंडिकेटर है। अगर आप इसके फंडामेंटल पे जाओगे तो ये आप स्टॉक आपको कल प्लस में मिलेगा। प्लस कितना, क्या टारगेट रहेगा इसका? टारगेट रहेगा आपको टू जीरो सिक्स जीरो, मतलब कि दिखा था टू जीरो सिक्स जीरो इसका टारगेट रहेगा। और बाय करना आप टू जीरो फोर जीरो के आसपास भी इसको बाय कर सकते हो। टारगेट रहेगा टू जीरो सिक्स जीरो, मतलब कि ट्वेंटी पॉइंट्स का प्लस में ये आपको प्लस में दिखेगा रिलायंस कल। ये था रिलायंस के बारे में। अब फोर्थ स्टॉक कौन सा आता है लास्ट में? आईओसी। आईओसी का क्या है, आपको प्राइस माइनस में था कल, एक सौ तीन चालीस पे ये प्राइस क्लोज था। उसकी बात करेंगे हाईएस्ट कितना one zero six, lowest one zero two point nine zero. One week के अंदर से माइनस में था, वन मंथ में भी आपको ये माइनस में दिखेगा, एक साल के अंदर भी माइनस प्लस में, मतलब कि एक महीने से ये सिर्फ माइनस में चला हुआ है। अब वॉल्यूम की बात करें तो इतना इसमें वॉल्यूम जनरेट हुआ। Average three months volume nineteen point six six, market capital nine four nine, revenue इतना, पी ई रेशो बी ई टी है। अब इसकी टेक्निकल की बात करें तो M F M A five one zero three, one zero five one, one zero six nine two ninety six. अब इसकी ये बात करेंगे टेक्निकल इंडिकेटर की, आर एस आई की। आर एस आई में क्या oversold, S T O C H में सेल करने के लिए बोला हुआ है, S T O C H R S I में सेल करने के लिए बोला है, M A C D oversold और विलियम्स में ओवरसोल्ड। तो इसका टारगेट क्या रहेगा, ये आप इसको बाय करके चलना। इसका टारगेट मैं बताता हूँ कितना रहेगा। इसका टारगेट रहेगा वन जीरो फाइव प्लस और बाय करना आप इसको one zero three point five zero plus पे, एक सौ तीन पचास पे आप बाय करोगे और टारगेट एक सौ पाँच। ये थे चार स्टॉक जिसमें पहला टाटा मोटर्स था, उसको आपको सेल करके चलना है। इसका टारगेट रहेगा टू एट्टी सेवन। एशियन पेंट में टारगेट थ्री थाउजेंड प्लस बाय करके चलना। तीसरा था रिलायंस टू जीरो सिक्स जीरो, फोर्थ था आई ओ सी वन जीरो फाइव के आसपास इसका टारगेट रहेगा। अब क्या है ये, इसके बारे में थोड़ी इन्फॉर्मेशन है कि जो Knowledge Book चैनल है आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपने फर्स्ट टाइम यूज़ करा हुआ है तो आप इस पर एक वीडियोज़ मिल जाएगी, ये जो मार्जिन में सेल और बाय कैसे करें, इसमें आपको सब कुछ इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी डिलीवरी के लिए। और कल एक वीडियो अपलोड करी थी आफ्टर सेबी रूल 2021 की डिलीवरी में मार्जिन कितना कम हुआ, आप इसमें इंटरेस्ट कितना लगेगा, कितने दिन होल्ड कर सकते हैं, सब कुछ इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो पे मिल जाएगी। आप इस वीडियो को चेक कर सकते हैं और आप ऑलरेडी इस वीडियो को भी देख सकते हैं जिसमें 72 के व्यूज़ हैं, काफ़ी अच्छी रिस्पॉन्स है। इसमें आपको सब कुछ नॉलेज मिल जाएगी डिलीवरी बीटीएसटी मार्जिन के रिलेटेड। और आप फर्स्ट टाइम आपने यूज़ करा चैनल तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। आपको कोई डाउट हो मुझे कमेंट कर सकते हैं। Thank you so much.